विलाटार्यों एक्षामे राज्गुरू तताचरकी विलाज्गुरू तताचरकी कुछ समय पूरू महामंद्री जी महाराज आद की कारवे आरम की जाने जो आग्या महाराज महाराज, उज्ञेन प्रदेश के राजदूर अच्छुत्य मौर्या आपसे भेट करने की अनुमती चाहते हैं महाराज, मैं उज्ञेन से अपने महाराज द्वारत दी गई, एक चनोती लेकर आया हूँ मेरे महराज विजय नगर दर्बार से अत्यंधी प्रभावित हैं। सुना है विजय नगर दर्बार में कठिन से कठिन समस्याओं का निवारण पल में हो जाता है। मेरे महराज ने चुनोती के रूप में कुछ प्रेशन भेजे हैं। जिनका उत्तर प्राप्त कर मुझे आज ही उजयन के लिए प्रस्थान करना है। और यदि मुझे मेरे प्रश्णों के उत्तर नहीं मिले। तो मैं आपके नगर के सबसे विद्वान व्यक्ति को इस रस्थी से बांध कर अपने साथ उजयन लेकर जाऊंगा। मंत्रवर औडित्राम कृष्मत हो गये। गुरुजी आप से अधिक विद्वान तो इस तरवार में क्या इस संसार में भी कोई नहीं है। हाँ, आप ही जाएंगे। संभल के नहीं है। अचित है, अरन्तु यदि आपको आपके प्रश्टों के उत्तर मिल गए, तो ये रस्षी आप फोयम अपने गले में धारन करेंगे। और उसे मुक्ति आपको उज्जे नरेश के समक्ष जाने के परश्टी प्राप्त होगी। कहिए, स्विकार है आपको। मुझे स्विकार है महाराज। अचित, प्रश्ट पूछिए। मेरा पहला प्रश्ट है, कौन सा पुष्प सबसे उत्तम होता है। यह तो अत्यांती सरल प्रश्ट है या चुत्मादे। इसका उत्तर तो हम दे देते हैं। सबसे उत्तम पुष्प कमल का होता है। पूजा में प्रियोग किया जाता है, जी महाराज। महाराज। महाराज, हमारी द्रिष्टी में सबसे उत्तम पुष्प है गुलाब। क्या है महाराज की गुलाब की सुगन अती मनमोहक होती है। और महराज गुलाब अन्य पुष्पों के मुकाबले दिखने में भी अती सुद्दर होता है ना ना महराज मुझे तो लगता है सबसे उत्तम पुष्प की इंदे का होता है कुटवाल महोदे आप बीच में क्यों टपके यह प्रश्ण केवल हम जैसे विद्वान पुरुष्प के लिए है समझें शमा अचारे हां तो हम कह रहे थे कि सबसे उत्तम पुष्प जो होता है वो कमल का होता है नहीं गुरुवर हम कह रहे ना सबसे उत्तम फूल गुलाब होता है कमल का होता है नहीं गुरूवर हम कह रहें गुलाब होता है कमल का होता है अरे गुलाब होता है कमल का होता है शांत हो जाईए आप सब समा समा महाराज जी महाराज सभी उत्तर सही नहीं है पंडित रामक्रिष्णा जी महाराज हम चाहते हैं कि आप इस प्रश्ण का उचित उत्तर दें जो आग्या महाराज इस संसार में सबसे उत्तम पुष्प वो है राजदूत महुट है जो आपने, मैंने, महाराज ने, गुरुवर ने और सभी दर्बारियों ने पहना हुआ है हमने पुष्प धारण किया है और हमें ज्यादी ने यह कैसा पर्यास कर रहे हैं पंडित रामक्रिष्णा यदि आपको उत्तर ग्याद नहीं है तो आप कह दीजिए कि उत्तर ग्याद नहीं है अनुशित उत्तर देने की क्या आवशक्ता है गुरुवर मेरा अर्थ कपास के पुष्प से है कपास के पुष्प के धागे से बने वस्तर ही हम पहनते हैं जो सभी रित्मों में हमारे शरीर की रक्षा करते हैं इसके बने धागे से बने वस्तर से ही हम अपने सम्मान को ढखते हैं और इसी कारण से महाराज कपास का पुष्प ही इस संसार में सबसे उत्तम पुष्प होता है महाराज पंडित रामा कृष्णा का उत्तर सही है कपास का पुष्प ही सबसे उत्तम पुष्प है वाद अच्छे पंडित रामा कृष्णा का उत्तर सही है गुरुजी, गुरुजी, इतना तो बताई है कि यह आपको भरे दर्बार में उत्तर देने के लिए कहां किसने था हूँ हाँ गुरुजी, आपने अनुचित उत्तर दे के महराज के सामें अपनी नाज तो कटवाई है हमारी भी कटवाई है अब मेरा दूसरा प्रश्ण है सबसे अधिक मिठास किस में होती है सबसे अधिक मिठास तो मैसूर पाक में होती है नहीं गुरुजी, हमारी दृष्टी में इस प्रश्ण का उत्तर है पायसम नहीं, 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 मैसूर पाक, नपायसम सबसे अधिक मिठाज महाराज जलेवी में होती है खोतवाल चमा अचारे पंडित रामा कृष्णा जी महाराज क्या आप इस प्रश्न का उत्तर दे सकते हैं इस प्रश्न का उत्तर है वानी वानी से यदी मीठे शब्द निकले तो उन मीठी वानियों की तुल्ना संसार के किसी भी मिष्ठान से नहीं हो सकती अर्थात मीठी वानी से उत्पन मिठास अतुल्निय है अति उत्ताप पंडित रामा कृष्णा आपका उत्तर सही है अब मेरा तीसरा प्रश्न इस संसार में सर्व श्रेष्ट राजा कौन है इस प्रश्न का उत्तर तो हम ही देंगे सर्व श्रेष्ट राजा है हमारे महराज इस संसार के सर्व श्रेष्ट राजा हमारे महराज आदर्णी अश्री कृष्ण देव राय ही है हमारा ये उत्तर अनुचित हो ही नहीं सकता ऐसा प्रतीत होता है कि पंडित रामा कृष्णा हमारे उत्तर से सहमत नहीं है क्यों पंडित रामा कृष्णा, आपकी द्रिष्टी में हमारे महराज से श्रेष्ट को यह और राजा है जी गुरुवर जी लाजाओं में सर्वस्रेष्ट राजा इंद्र है महराज जिनकी आग्या से वर्शा होती है और धर्ती पर क्रिशी का कार्य संपन्न होता है और मनुष्य से लेकर जानवर तक सभी जीवों का पालन कोशन होता है महाराज अध्षोत पंडित रामकृष्णा आदाय आप बताईए पंडित रामकृष्णा का उत्तर सही है जिसका प्रमान आप सभी ने अपनी तालियों द्वारा स्वयम दे दिया है अब मेरा अंतिम प्रश्ण है सूर्य और चंद्र की द्रिष्टी से क्या छुपा हुआ है अंतिम प्रश्ण और इतना सरल हम उत्तर देते हैं सूर्य और चंद्र सद्यों से आकाश में सूर्य और चंद्र ने युगों युगों को बदलते हुए देखा है उनकी द्रिुष्टि से क्या च्पा रह सकता है? कुछ नहीं तो इसका उत्तर हुआ सूर्य और चंद्र से कुछ च्पा नहीं रह सकता सत्य वचन गुरूव Scout हमारा उत्तर उचीत है, महरा उत्तर उचीत है, एकदम उचीत है हमारा उत्तर महानुभव आपने जो सूर्य और चंदर के विशय में वचन कहें हैं वे सत्य थे धन्यवाद धन्यवाद परन्तु मेरे प्रश्निका उत्तर नहीं मैं ये ग्याद करना चाहता हूं कि शताब्दियों से युगों से विद्यमान सूर्य और चंदर से क्या छुपा हुआ है महाराज अंधकार इनके प्रश्न का उत्तर है अंधकार जिसे सूर्य और चंदर धेख नहीं सकते क्योंकि सूर्य और चंदर की उपस्थिती में अंधकार अद्रिश्य हो जाता है इसलिए अंधकार सूर्य और चंदर से छिपा हुआ है उत्तर सही है महाराज आद बहुत पंदितरा मुझे शाथ तो महोद आए आपको आपके सभी प्रश्टू के उत्तर मिल गए है जी महाराज हम आशा करते हैं कि आपको ग्यात है कि उस रस्सी के साथ अब क्या किया जाए महाराज मैं कुछ कहने की अनुमती चाहता हूँ पंदित रामकिष्ण हमें ग्या थे आप किस विशे में अनुमती मांग रहे हैं मौदय पंदित रामकिष्ण हमारा ध्यान विजे नगर राजी की परंपरा की और आकरशित कर रहे हैं अतरहा हम आपसे अनुरोद करते हैं कि ये रसी अपने कले से निकाल लेजिए और महाजाए अपने अराज से अवश्य कहिएगा कि विजे नगर अपनी चुनोतियों को फूर्ण करना और अपने अतिछियों का आदर करना दोनों ही भली भाती जानता है अवश्य महाराज धन्यवाद पंडित रामा कृष्णा आप धन्य हैं पंडित रामा कृष्णा की जाए महाराज जल्दी ही उज्जन में आपसे भेट होगी अब हमें आज्या दीजिए महाराज कृष्ण देवराय की जाए महाराज कृष्ण देवराय की जाए कृष्ण देवराय की जाए यह पंडित रामा कृष्णा हमारी कुंडिनी में बैठा वह दोश है जिसका अनिवारन करने अत्यन्ती अनिवार्य होगया हमारी सभलता के मार्की सबसे बड़ी बाधा है यह पंडित रामा कृष्णा सवन मुद्राएं जिसके सबसे अधिक प्रिये पात्र हम गुआ करते थे इस पंडित रामा कृष्णा के विजय नगर में कदम रखते ही यह सवन मुद्राएं हमसे भी मुख हो गई इश्वर इश्वर हमें मुक्ति दिलाओ हम तो आपको अजाद करने के लिए आई ही थे लेकिन आप ही ने हमारी बात को नजर अंदास कर दिया आप अपनी आँखे बन कीजेए सतने आपके कुलाम है और आप उनके मालिक आँखे बन कीजीए और आनद की प्राप्ति कीजिए हमें कोई सपना ने दो कोई आनद की प्राप्ति ने होगी हमें आनंध हमारे चीवन से सदाइव के लिए पलायं कर गया, अब हम और नहीं सेंग पर पाएंगे, कब तक क्यों ही हरते रहेंगे हम, हमें कोई भरोसा नहीं है सपनों के ओपर तथाचार्य जी, सपनों पर भरोसा होना चाहिए, तभी तो वो मुम्किन होंगे, और फिर देखिएगा, एक दिन सारे आनंद के मार्क आपके लिए खुद पखुद खुल जाएंगे, इसलिए मैं कहता हूँ, आखे बं कीजिए और आनंद की प्राप्ति कीजिए, अमने कहा प्राप्ति होते होते रह गई, रह गई ना, तो एक बार सिर्फ मेरे कहने पे, सिर्फ एक बार, अपनी आखे बं कीजिए, सौप न देखिए, और फिर देखिए का आनंद की प्राप्ति कैसे होती है, अरका, मुझे मेरे मौला पर यकीन है, आखे बंद कीजिए, ठीक है, ह और वो स्वपन देखिये जो आप कबसे देखना चाहते थे राजगुरू तथाचर की राजगुरू तथाचर की आनन्द मिला थोड़ा थोड़ा आनन्द आ रहा था तो फिर आखे क्यों खोल दी? नहीं खोलना थी? नहीं, आखों को बंद ही रखिये और कसके बंद कर लीती है और सोच को और गहरा कर दीजिए वो सोचिये जो आपने कभी सोचा ही ना था किसी की पराजय की सोच, राजगत्री की सोच, आपकी महत्व कांशाओ की सोच विजयनगर राजय के सबसे बुद्धिमान व्यक्ति हमारे आदरनी, हमारे पूष्णिय, हमारे मान्य गुरुवर आचारी तथाचारी ही तो हैं इस पत्रमी प्रिवर के तो हुआकर। स्वामी… क्या हुआ? आनंध रहे है आनंध? महतर्मा आप क्यों पीछे खड़े होके इस आनन्द से महरूम हैं? क्या यह हो सकता है? क्या हमें भी ऐसे ही आनन्द का अनुभव हो सकता है? हाँ, आप भी आखे बंद करें और मन चाहा सपना देखो और तुम भी? कुंडपे, मैं गुरुवर के घर जा रहा हूँ ग्रंथु का अनुभवात करने के लिए अम्मा का है? मंदी गई है, गल के अवशक वस्तोय लेने कुंडपे, अब तु बड़ा हो गया है, बालक नहीं रहा घर के कारियों में अम्मा का हाथ बटाया कर क्या हाथ बताओ? गुलुवल इतने गलवकाले दे देते कि उसे पून कलने के पश्या समय ने बचता अच्छा, लगता है तेरे गुरुवर से भेट करनी होगी अभी मैं चलता हूँ खन्यवाद गव मता, खन्यवाद अति उत्तम मेरे शूरवी, पटक दे इस पहलवां को रामा, विजे नगर में ये क्या हो रहा है शेकचिली के किरपा से विजे नगर के निवासी, सामुल, दीवस अपने देख रहे हैं मेरा जो ड़्ड़ था, वो सत्य हो गया ऐसा नहीं है बंधू, हर नगर में कुछ आलसी व्यक्ति होते हैं, एवल आलसी व्यक्तियों को ही शेक्चिली महोदे का दर्शन भा सकता है, गर्मत व्यक्तियों को नहीं झालसी व्यक्तियों को ही अधूर्णी आलसी व्यक्तियों को